तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Khandelkar academy में। तो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं अध्याय ग्यारह। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे इमारतें, चित्र और किताबों की जो जानकारी हमें प्राप्त हुई है उसके बारे में। देखिए, यह चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे फोकसली आप इस पर ध्यान देंगे, बहुत अच्छा फोकस रखेंगे, ठीक है। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का चैप्टर इमारतें, चित्र और किताबें। इस चैप्टर में हम पहला पॉइंट Discuss Karenge धातु विज्ञान के बारे में कि जैसे प्राचीन जो भारतीय धातु वैज्ञानिक थे उन्होंने पहले ही विश्व धातु विज्ञान में के क्षेत्र में बहुत प्रमुख योगदान दिया। पुरातात्विक खुदाई से यह जानकारी यह दर्शाया जाता है कि हड़प्पावासी कुशल शिल्पी थे और उन्हें धातु कर्म अर्थात धातुओं के शोधन के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ भी प्राप्त थी। उन्होंने तांबे और टीन अर्थात के, आप जान सकते हैं टी प्लस टी अर्थात के बराबर के, मतलब तांबा और टीन को आपस में मिलाकर कांसा बनाया जाता था। उस कांसे के बारे में युग से जुड़े हुए थे, है ना, उनके बारे में उसको जानकारी थी हड़प्पावासियों को। और उनके जो उत्तराधिकारी हुए आगे के, वो लौह युग के से संबंधित थे। याद रखेंगे, हड़प्पावासी कांस्य युग थे, कांस्य युग से संबंधित थे, जुड़े हुए थे, और जो उनके उत्तराधिकारी थे वो लौह युग से जुड़े हुए थे। भारत अत्यंत विकसित किस्म के लोहे का निर्माण करता था, जैसे कि खोटा लोहा, पिटवा लोहा और ढलवा लोहा, है ना। इनमें से अब देखते हैं अगला जो पॉइंट दिया हुआ है, लौह स्तंभ दिया हुआ है, लौह स्तंभ, है ना, मेहरौली अर्थात जो दिल्ली में स्थित है। मेहरौली में क्या है, कुतुब मीनार है, उसके परिसर में ही एक लौह स्तंभ खड़ा हुआ है जो भारतीय शिल्पकारों की कुशलता का एक अद्भुत उदाहरण है। इसकी ऊंचाई जो है सात दशमलव दो मीटर है और इसका जो वजन है वो तीन टन है, तीन टन। याद रखेंगे, यह जीके में यह क्वेश्चन आ सकता है। इसका निर्माण लगभग पंद्रह सौ साल पहले हुआ। इसके बनने के समय जो हमें जानकारी खुदे हुए अभिलेख से जो मिलती है उसमें चंद्र नाम एक शासक से है, अर्थात ये I think गुप्त वंश की बात है, जिसे चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, ये सॉरी चंद्रगुप्त। उसके बाद यह आश्चर्य की बात यह है कि इतने वर्षों के बाद इनमें जंग नहीं लगा। देखिए, समय के साथ क्या होता है, लोहे में जंग लगते रहता है क्योंकि वातावरण की नमी से वो क्रिया करके उसमें परिवर्तन होने लगता है, है ना, एक प्रकार का यह जंग है, वह जंग नहीं लगा। अब सोचिए कि यह कितना अद्भुत उदाहरण होगा शिल्पकारों की कुशलता का। अगला जो पॉइंट है ईंटों और पत्थरों की इमारतों से है, हम इस टॉपिक में देखते हैं। इसमें शिल्पकारों की कुशलता के नमूनों, जैसे कोई स्तूप के बारे में जो जानकारी हमें प्राप्त हुई है उसका है। स्तूप का जो अर्थ होता है वह टीला होता है। हालांकि स्तूप विभिन्न आकार के हो सकते हैं, जैसे गोल, लंबे या छोटे या बड़े भी हो सकते हैं। उनमें एक समानता हमेशा होती है कि स्तूप के भीतर एक छोटा सा डिब्बा रखा जाता है। अब याद रखेंगे, उस डिब्बे में क्या होता है, जो अनुयायी होते थे या बुद्ध होते थे उनके शरीर के अवशेष जैसे दांत, है ना, हड्डी या राख, या उनके द्वारा प्रयुक्त की गई हुई चीज़ें या कोई कीमती पत्थर या अथवा जो सिक्के होते थे उनको वहाँ रखा जाता था। इसे धातु अर्थात मंजूसा कहते थे।
या कहते हैं। प्रारंभिक स्तूप धातु मंजूषा के ऊपर रखा मिट्टी का टीला होता था। बाद में इस टीले के ऊपर ईंट से ढक दिया गया और बाद में, बाद के काल में उस गुम्बद नुमा ढांचे को तराशते हुए पत्थर से ढक दिया गया। देख सकते हैं आप यहाँ पर सांची के स्तूप में, ठीक है। प्राय स्तूपों के चारों ओर परिक्रमा करने के लिए एक वृत्ताकार पथ होता था। देख सकते हैं चारों ओर परिक्रमा करने के लिए ये देख सकते हैं वृत्ताकार पथ यहाँ पर है, है ना। ये जो दिख रहा है आपको ये वृत्ताकार पथ है यहाँ पर, ठीक है, जिसे प्रदक्षिणा पथ कहा जाता था। इस रास्ते को रेलिंग से घेर दिया जाता था जिसे वेदिका कहते थे, ठीक है। वेदिका किसे कहा गया? जो रेलिंग से, यानी कि स्तूप के चारों ओर जो होता था, रेलिंग से जो घेरा जाता था इस प्रदक्षिणा पथ को, उसे वेदिका कहा जाता था। वेदिका में प्रवेश द्वार बने होते थे, रेलिंग, तोरण प्राय मूर्तिकला के सुंदर कलाकृतियों से सजे होते थे। आप देख सकते हैं किस प्रकार की मूर्तिकला आप देखने मिल रही है। ये सांची का सबसे महान स्तूप है जो मध्य प्रदेश में स्थित है। इसका निर्माण लगभग कई वर्षों तक चला था, कई सौ वर्षों तक चला, सालों तक चला। इस स्तूप में ईंटों का प्रयोग संभवतः अशोक के समय हुआ और बाकी जो तराशने का है या रेलिंग का प्रवेश द्वार जो बनाया गया यहाँ पर, वो आगे के जो बाद के शासक हुए उनके द्वारा जोड़ा गया। हम इस साइड में देखेंगे ये अमरावली की एक शिल्प शिल्प आकृति है। अब ध्यान से देखेंगे इसे। अब जानते हैं आगे के बारे में। कई बार क्या होता था, जो सांची का जो स्तूप है ना, लगभग 2000 साल पहले ही यह बनाया गया, उसको सजाने की शिलाओं पर चित्र भी उकेरे गए। कई पहाड़ियों को काट कर क्या करते थे, गुफाएं बनाई जा, बनाई जाती थी। इस तरह की कई गुफाएं, मूर्तिकला, चित्रों को सजाया भी जाता था। इस काल के आरंभिक हिंदू मंदिरों का निर्माण भी किया गया इस आरंभिक में ही, इस काल के समय। इन मंदिरों में विष्णु, शिव, दुर्गा जैसे अन्य देवी देवताओं की भी पूजा होती थी। मंदिरों का सबसे महत्वपूर्ण भाग गर्भगृह होता था, है ना, जो मुख्य देवी देवता के लिए होता था, उनको रखा जाता था वहां पर, उनकी मूर्तियों को। इसी स्थान पर क्या होते थे, जो पुरोहित धर्म धार्मिक अनुष्ठान किया करते थे पुजारी लोग, और भक्त पूजा के पूजा भी किया करते थे। अक्सर जो गर्भगृह को एक पवित्र स्थान के रूप में दिखाने के लिए भीतरा गांव जैसे मंदिरों के ऊपर देख सकते हैं, दिखाने के लिए भीतरा गांव जैसे मंदिरों के ऊपर काफी ऊंचाइयों तक बनाया निर्माण किया जाता था, ताकि इसे शिखर कहा जाता था। जो ऊपरी भाग होता था मंदिर का, जो एकदम चोटी नुमा, उसे शिखर कहा जाता था। शिखर के शिखर निर्माण के कठिन कार्य के लिए सावधानी की सावधानी भरी योजनाएं बनानी पड़ती थी, है ना, क्योंकि अधिकतर मंदिर के मंडप मंडप नाम की एक जगह होती थी जहां पर सभा सभागार होता था, वहां पर सभा होती थी, मतलब लोग इकट्ठा होते थे। महाबलीपुरम और ऐहोल, ऐहोल चालुक्य की राजधानी हमने पढ़े महाबलीपुरम, वहीं दक्षिणी प्रदेश में जो शासक वहाँ राज करते थे। इन राज्यों में, इन शहरों में पत्थरों से बनी हुई कुछ, कुछ, कुछ उत्कृष्ट मंदिर भी हुआ करते थे। इनमें कुछ दिखाए गए हैं, आप देख सकते हैं। इस साइड देखेंगे आपको दाएं साइड, बाएं साइड देखेगा आपको उत्तर प्रदेश का भीतरगांव का एक आरंभिक मंदिर, लगभग 1500 साल पहले इसका निर्माण किया गया, पक्की ईंटों और पत्थरों के द्वारा बनाया गया। और दाएं साइड में आप देख सकते हैं यह है महाबलीपुरम का एकाश्मिक मंदिर, अर्थात इसे पहाड़ी को तराश कर ये मंदिर बनाया गया, इसलिए इसे एकाश्मिक मंदिर कहा जाता है, ठीक है।
बहुत भिन्न होते थे और विभिन्न प्रकार की इमारतों, पत्थरों और पक्की ईंटों के द्वारा इसे बनाया गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा हमारा जो अगला टॉपिक रहेगा वो रहेगा स्तूप तथा मंदिर किस तरह बनाए जाते थे। देखते हैं, स्तूप तथा मंदिर को बनाने की प्रक्रिया कई अवस्थाओं में होती थी। इसके अतिरिक्त काफ़ी धन भी खर्च होता था। खासतौर पर राजा या रानी इन्हें बनवाने का निश्चय किया करते थे। ठीक है, पहला काम अच्छे किस्म के पत्थर ढूंढते थे, शिलाखंडों को खोद कर निकालना होता था। फिर मंदिरों को मंदिरों के स्तूप के लिए सोच समझकर या विचार करके तय किया जाता था कि इस स्थान पर बनाया जाए। शिलाखंडों को कहाँ तक पहुँचाना है, कैसे पहुँचाना है, इसका डिसीजन होता था, निर्णय करते थे। और साथ ही साथ पत्थरों को काट कर तराशने का तराशने के बाद खंभों, दीवारों की चौखटों, फर्शों और छतों, जो छत होती थी उसका आकार, उसे आकार दिया जाता था। इन सब तैयार होने के बाद सभी जगहों पर उन्हें लगाना काफ़ी मुश्किल भी हुआ करता था। देख सकते हैं बाजू में आप, यहाँ पे उड़ीसा का एक जैन मठ है, है ना। ये पहाड़ी को खोद कर यह बनाई गई ये गुफा है, एक स्तूप है। दो मंजिल इमारत बनाई गई है, देख सकते हैं, ऊपर और एक नीचे वाली मंजिल, है ना, first floor ground floor floor. ठीक है, कमरों में प्रवेश द्वार को ध्यान में देखते हैं, देखें यहाँ पर जो प्रवेश द्वार दिख रहा है आपको, है ना, देख सकते हैं कमरे के लिए प्रवेश द्वार भी हुआ करते थे। ये प्रवेश द्वार यहाँ से साइड से जाते थे। ठीक है, नई दिल्ली की एक मूर्ति का एक नमूना देख सकते हैं। राष्ट्रीय जो संग्रहालय है नई दिल्ली, उनमें एक मूर्ति का जो चित्र है यहाँ पे देख सकते हैं, नीचे साइड ये वाला दिया हुआ है, ये वाला। ठीक है, आगे हम देखेंगे इस तरह के शानदार ढांचों का निर्माण करने वाले शिल्पकारों को सारा खर्चा संभवतः रानी रा, राजा और रानी ही दिया करते थे। इसके अतिरिक्त इन स्तूपों या मंदिरों को मंदिरों में आने वाले भक्तों को जो उपहार अपने साथ लाते थे उनमें इमारतों की सजावट भी की जाती थी। जैसे हाथी दांत कम करने वाला श्रमिक के संघ ने सांचे के एक अलंकृत प्रवेश द्वार अर्थात तोरण का निर्माण करवाया। ठीक है, इनकी सजावट के लिए पैसे देने वाले व्यापारी, कृषक, माला बनाने वाले, इत्र बनाने वाले, लोहार, सुनार, है ना, और तथा ऐसे कई स्त्री पुरुष भी शामिल थे जिनके नाम खंभों, रेलिंगों, दीवारों पर आदि पर खुदे हुए दिखते हैं, है ना। इसलिए इन स्थानों को देखने आ जाओ तो याद रखना कि इतने सारे लोग इन्हें बनाने और सजाने में योगदान दिया था। जब भी हम इसे देखने जाएं तो आप ध्यान रहेंगे कि वहाँ पे इनके नाम लिखे हुए हैं। अब ध्यान रखेंगे कि इतने लोगों ने इनकी मदद की है, कितने अधिक मात्रा में थे। अगला जो पॉइंट रहेगा हमारा चित्रकला। चित्रकला बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी। चित्रकला अजंता, अजंता की गुफाएं आप अच्छे से जानते हैं। यह वह जगह है जहां पर पहाड़ों में सैकड़ों सालों के दौरान कई गुफाएं खोदी गई। इनमें ज़्यादातर बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए विहार थे, है ना। कुछ कुछ को चित्रों द्वारा सजाया गया था।
या इनके कुछ उदाहरण दिए दिए हुए हैं। गुफारण, गुफाओं के अंदर अंधेरे होने की वजह से अधिकांश चित्र मशालों की रोशनी में बनाए गए हैं, देख सकते हैं आप। इन चित्रों के रंग लगभग जो है 1500 साल पहले ही चमकदार हैं, 1500 साल के बाद भी इतने चमकदार हैं, सोचिए चित्र। ये रंग पौधों तथा खनिजों के द्वारा बनाए गए थे। इन महान कृतियों को बनाने वाले कलाकार अज्ञात हैं, यानी कि इसकी कोई जानकारी नहीं है कि यह चित्र किसने बनाया और किस प्रकार बनाया, इसकी कोई जानकारी नहीं है, पर यह रंग पौधों और खनिजों के द्वारा बनाए गए थे। ठीक है, अगला जो पॉइंट रहेगा पुस्तकों की दुनिया है। इस पॉइंट में हम देखेंगे जो पुस्तक थी, है ना, उसमें महाकाव्य की रचना वगैरह वगैरह। इस युग में जो प्रसिद्ध महाकाव्य की रचना की गई, उत्कृष्ट रचनाओं में स्त्री पुरुष की वीर गाथाएं, देवी देवताओं से की भी जुड़ी कथाएं भी थी, है ना। करीब 18 साल पहले की बात है, एक प्रसिद्ध तमिल काव्य सिप्पल सिप्पलदीकारम की रचना की इका इलांगो ना, इलांगो नामक कवि ने। ठीक है, इनमें कोलन नाम के एक व्यापारी की कहानी है जो पुहार में रहता है और अपनी पत्नी कनगी की उपेक्षा कर एक नर्तकी माधवी से प्रेम करने लगता है। बाद में वह कनगी और पुहार कनगी पुहार छोड़कर मदुरै चले गए और वहाँ पांड्य राजा के दरबारी जौहर ने कोलन पर चोरी का झूठा आरोप लगाया, जिस पर राजा ने उसे प्रादंड दे दिया। कनगी जो अभी भी उससे प्रेम करती थी, अन्याय के दुख के कारण और रोष से भर गई और उसने मदुरै शहर का विनाश कर डाला। इसके बारे में जानकारी है। ठीक है, देख सकते हो उसका एक छोटा सा वर्णन है, आप इसे वीडियो पुश करके उसे पढ़ सकते हैं। आगे हम देखेंगे एक और तमिल महाकाव्य मणि मणिमेखलई, जो करीब चौदह सौ साल पहले लिखी गई, इसकी रचना की गई। इसके रचनाकार जो थे वो थे सतनार, है ना। इनमें कोवलन तथा माधवी की बेटी की कहानी है। यह रचनाएं कई सदियों पहले ही खो गई थी, लेकिन उसके बाद पांडुलिपि द्वारा इसे पुनः 100 साल पहले ही ढूंढा गया। अन्य लेखक जैसे कवि कालिदास, है ना, इसके बारे में पिछले चैप्टर में मैंने पढ़ा, इन्होंने संस्कृत में अपने काव्य की रचना की। जैसे अभिज्ञान शकुंतलम जो प्रमुख इसका यानी कि सबसे प्रमुख थी, है ना, नाटक। मेघदूत का एक श्लोक यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसे देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम कहानी, पुरानी जो कहानियों का संकलन और संरक्षण के बारे में टॉपिक, ये वाला टॉपिक कवर करते हैं, क्योंकि यह टॉपिक भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट ही है। तो इस पॉइंट पे हम देखते हैं कि इस पॉइंट पे हिंदू धर्म से जुड़ी हुई कई कहानियाँ जो बहुत पहले प्रचलित थी, है ना, इसी काल में लिखी गई। ठीक है, इसमें पुराण भी शामिल है। पुराण जिसका अर्थ होता है, जिसका शाब्दिक अर्थ है प्राचीन या पुराण। पुराणों में विष्णु, शिव, दुर्गा, पार्वती जैसे अन्य देवी देवताओं से जुड़ी हुई कहानियां हैं। इनमें इन देवी देवताओं की पूजा की विधियां दी गई है। इसके अतिरिक्त इनमें संसार की सृष्टि तथा राजाओं के बारे में भी कहानियां हैं। ठीक है, अधिकतर जो पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए, संस्कृत श्लोक में, जिससे सब उन्हें सुन और समझ सके। स्त्री तथा शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी, वे भी इसे सुन सकते थे, पर पढ़ नहीं सकते थे। पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे, जिससे लोग सुना करते थे। संस्कृत दो महाकाव्य महाभारत और रामायण लंबे अरसे से लोकप्रिय रहे। तुमने से तुम में से भी कुछ बच्चे इस कहानियों से भी परिचित होंगे, जो महाभारत की कौरवों और पांडवों की जो भी युद्ध की कहानी थी, है ना, वह। और इस युद्ध का उद्देश्य पुरुवंश की राजधानी हस्तिनापुर की गद्दी प्राप्त करना था। यह कहानी तो बहुत पुरानी है, पर आज इसे हम जिस रूप में जानते हैं वह करीब 1500 साल पहले ही लिखी गई थी। महाभारत की कहानी याद रखेंगे आप। माना जाता है पुराणों और महाभारत दोनों ही व्यास नामक ऋषि ने, एक ऋषि थे, उन्होंने संकलित किया। और महाभारत में भगवत गीता भी है, जिसके बारे में हम अध्याय नौ में पढ़े। रामायण की कथा कौशल के राजकुमार राम के बारे में है, जिनके पिता उन्हें वनवास दे दिया। वन में उनकी पत्नी सीता लंका के राजा रावण के द्वारा अपहरण कर लिया गया था। ठीक है, सीता को वापस पाने के लिए राम को लड़ाई करनी पड़ी और वे विजय होकर कौशल की राजधानी अयोध्या लौटे। ठीक है, महाभारत की तरह ही रामायण भी एक प्राचीन कहानी है, जिसे बाद में लिखित रूप दे दिया गया। और रामायण जो संस्कृत रामायण के लेखक वाल्मीकि माने जाते हैं। आप याद रखेंगे संस्कृत रामायण के वाल्मीकि, सॉरी संस्कृत रामायण के जो लेखक थे वाल्मीकि थे। ठीक है, आगे आम लोगों के द्वारा कही जाने वाली कहानियों के बारे में इस टॉपिक को हम कवर करते हैं। इस टॉपिक में है कि आम लोग भी कहानियाँ कहते थे, कविताएं, गीता आदि की रचना करते थे, गाना गाते थे, नाचते थे, नाटक को खेलते भी थे, है ना। इनमें से कुछ तो आ, समय इस समय के आसपास जातक और पंचतंत्र की कहानियों के रूप में लिखकर सुरक्षित कर लिए गए। जातक कथाएं तो अक्सर स्तूपों की रेलिंगों, अजंता की चित्रों में दर्शाई जाती थी। इनमें से एक कहानी अगले प्रश्न में दी गई है, हम देखते हैं। वह कहानी है यह, बंदर और एक राजा की कहानी। देखिए, हमारा पढ़ने का उद्देश्य कहानी सुनाना या सुनना नहीं है, हम पॉइंट्स को कवर करते चल रहे हैं। हमारा उद्देश्य सिर्फ पढ़ाई करना है, ताकि हम एग्जाम में अच्छा स्कोर अप कर, अच्छे से स्कोर कवर अप कर पाए। ठीक है, तो बंदर और राजा की कहानी है, आप वीडियो पोस्ट करके इस कहानी को पढ़ सकते हैं, है ना। ये लगभग बंदर एक राजा की कहानी है जो हिमालय पर गंगा के किनारे लगभग अस्सी हज़ार अनुयायियों के साथ रहते थे, उनकी कहानी है। बहुत अच्छी कहानी है, आप इसे ध्यान रखेंगे, अच्छे से पढ़ लें वीडियो पुश करके। आइए विज्ञान की पुस्तकें के बारे में अगला जो टॉपिक है हमारा, विज्ञान की पुस्तकें। इसी समय गणितज्ञ और जो खगोल शास्त्री आर्यभट्ट ने संस्कृत में आर्यभट्टम नामक एक पुस्तक की रचना की। उन्होंने लिखा कि दिन रात पृथ्वी के अपनी धुरी पर अक्ष, जो धुरी अक्ष है उस पर चक्कर काटने की वजह से होते हैं, जबकि लगता है कि रोज सूर्य निकलता है और डूबता है, है ना। उन्होंने ग्रहण के बारे में भी एक वैज्ञानिक तर्क दिया। उन्होंने व्रत की परिधि के को मापने की विधि ढूंढी और निकाली, जो लगभग उतनी ही सही है जितनी कि आज प्रयुक्त होने वाली विधि।
ठीक है, वराहमिहिर, ब्रह्मभूत, ब्रह्मगुप्त और भास्कराचार्य कुछ अन्य गणितज्ञ और खगोलवेत्ता थे जिन्होंने कई खोजें की, इसके बारे में और पता लगाएं। ठीक है, ये जानकारी आपके लिए है, आप उनके बारे में अच्छे से पढ़ें। शून्य और आयुर्वेद। ठीक है, शून्य अंकों का प्रयोग सबसे पहले होता रहा है, पर अब भारत के गणितज्ञों ने शून्य के लिए एक नए चिन्ह का आविष्कार किया। गिनती की यह पद्धति अरबों द्वारा अपनाई गई और तब यूरोप में फैल गई। आज भी यह पूरी दुनिया में प्रयोग की जाती है। रोम के निवासी शून्य का प्रयोग किए बगैर गिनती करते थे। उसके बारे में और भी जानकारी हासिल करने की कोशिश कर सकते हैं आप, ये इंपॉर्टेंट नहीं है उतना। आयुर्वेद, आयुर्वेद चिकित्सा विज्ञान की एक विख्यात पद्धति है जो प्राचीन भारत में विकसित हुई। प्राचीन भारत में आयुर्वेद के दो प्रमुख चिकित्सक थे, एक थे चरक प्रथम द्वितीय शताब्दी में जो ईस्वी के समय थे, और दूसरे सुश्रुत, ये चौथी शताब्दी के समय के थे। चरक द्वारा रचित चरक संहिता औषधि शास्त्र की एक प्रमुख उल्लेखनीय पुस्तक है। अपनी, अपनी रचना सुश्रुत संहिता ने, में सुश्रुत ने शल्य चिकित्सा की विधियों का वर्णन किया है। ठीक है, हमारे यह वाला मेन मेन टॉपिक हमारे कवर हो गए। लास्ट में हम अन्यत्र पढ़ेंगे। अन्यत्र मतलब कि जैसे जिस प्रकार से लगभग 2000 साल पहले की बात है या 1500 साल पहले की बात, जब हमारे देश में इस प्रकार की रचनाएं, इस प्रकार की बुक्स हो या फिर अन्य जो नए नए इन्वेंशन किए गए, खोज किए गए, उनके बारे में जानकारी थी, तो अन्य देश में क्या हो रहा था, अन्य क्षेत्र में क्या हो रहा था, उसके बारे में। कागज़ आज रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा बन गया है। जो किताबें हम पढ़ते हैं वे कागज़ पर ही छपी होती है। उसी तरह लिखने के लिए भी हम कागज़ का ही उपयोग करते हैं। कागज़ का आविष्कार लगभग 1900 साल पहले काई लून, आज नाम याद रखेंगे आप, काई लून नामक व्यक्ति ने चीन में किया था। चीन में ही अपने जो कागज़ है उसका आविष्कार हो गया था। उसने पौधे के रेशे, कपड़ों, रस्सियों और पेड़ों की छाल को पीट पीट कर लुगदी बना बनाकर उसे पानी में भिगो दिया। फिर उस लुगदी को दबाकर उसका पानी निचोड़कर तब सुखाकर कागज़ बनाया। आज भी लोग हाथ के कागज़ों के बनाने के लिए इस विधि का विधि को अपनाते हैं या अपनाया जाता है। कागज़ बनाने का तरीका या तकनीक सदियों तक गुप्त रखा गया। करीब 1400 साल पहले यह कोरिया तक भी पहुंचा, है ना। यह क्या होता था, चीन में ही पहले क्या किया, रेशम का उत्पादन सीखे वो लोग, रेशम किस प्रकार प्राप्त करते हैं, उसके कपड़े, रेशम के कपड़े, है ना। लेकिन क्या है, वो चाहते नहीं थे कि अन्य देशों को भी इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो, पर वहाँ के लोग रेशम के कपड़ों का यूज़ करना सीख गए थे, यूज़ कर रहे थे। और साथ ही साथ क्या हुआ कि जब वो अन्य देशों में भ्रमण के लिए जाते थे तो अपने साथ रेशम के कपड़े ले जाते थे। फिर इस प्रकार से जानकारी एक से देश से दूसरे देश में फैलते गई और बाद में यह फैशन का एक हिस्सा बन गया। इसके बाद हम जो मेन मेन जो हमारे जो सन रहे हैं, है ना, जो साल रहे हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। आइए उसको स्टार्ट करते हैं।
चलिए ये एक एक नज़र हम तिथियों पर भी डाल देते हैं, है ना। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं हम लिखा हुआ है लगभग 2000 साल, वर्ष 2000 की शुरुआत के बिंदु पर हम ध्यान पे दे, देख सकते हैं घटना और प्रक्रियाओं से होने वाली अनुमानित तिथियों की जानकारी यहाँ पर दी हुई है। जैसे कि पूरा पाषाण युग के लिए जो तिथियाँ हैं उसके बारे में है। मेहरगढ़, मेहरगढ़ में कृषि तथा पशुपालन की शुरुआत की थी जो तिथि थी लगभग छः हज़ार साल, छः हज़ार, छः हज़ार ईसा पूर्व में दी गई है, है ना। हड़प्पा के नगरों का जो विकास है लगभग 2700 से 1900 ईसा पूर्व के बीच का जो समय था। ऋग्वेद की जो रचना का जो काल था वो 1500 से 1000 ईसा पूर्व के बीच का समय था। जन महाजनपद तथा गंगा के मैदानी इलाकों में नगरों का विकास तथा उपनिषद, जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म से जुड़े हुए विचारों का जो उदय हुआ वो लगभग 500 ईसा पूर्व के समय की बात है, ठीक है। पश्चिमोत्तर में सिकंदर का जो आक्रमण हुआ था 327 से 325 ईसा पूर्व के बीच का समय था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य का जो राजा बनना था 321 में बने थे ईसा पूर्व। अशोक का जो शासनकाल था लगभग इन्होंने 30 साल समथिंग शासन किए, तो <clears throat> तो दो सौ बहत्तर या दो सौ अड़सठ ईसा पूर्व से 231 ईसा पूर्व के तक इनका शासन चला। संगम साहित्य की जो रचना थी 300 ईसा पूर्व या 300 ईस्वी तक के बीच में की गई। कनिष्क का जो शासन था अठहत्तर ईसा अठहत्तर से 100 ईस्वी के समय के बीच है, यह अज्ञात है, इसके बारे में भी उतनी अच्छी जानकारी हमें प्राप्त नहीं हुई है। गुप्त जो साम्राज्य की जो स्थापना है वो लगभग 320 ईस्वी में की गई, ठीक है। वल्लभी की वल्लभी की परिषद में जैन साहित्य का संकलन लगभग 512 या 521 ईस्वी में किया गया। हर्षवर्धन का जो शासन था 606 से छह ईस्वी में तक चला। चीनी यात्री स्वयं सांग का भारत आगमन 630 से 643 ईस्वी तक था। पुलकेशिन द्वितीय का जो शासन था 609 से 642 ईस्वी तक था, ठीक है। यह प्रमुख जो हमारे तिथियां हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखेंगे। यह क्वेश्चन एग्जाम में आते ही हैं, अब बहुत वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आइए हमारी क्लास की सिक्स क्लास सिक्स की NCERT यहाँ पे समाप्त होती है। आप बताएंगे कि आपको हमारा आज का चैप्टर कैसा लगा, अब तक के चैप्टर आपको कैसे लगे। धन्यवाद। और।